गैज आप अपना Miayon manually android Pie पे update करना चाहते हो तो आप manually successful OTA की through android Pie पे update कर सकते हो तो android Pie update बहुत सारे countries को मिल रहा है Miayon के लिए पर अपना India छोड़के तो आप इसे पास सकते हो अपनी Miayon में पर android Pie update करने बाद आपको एक problem face करना पड़ेगा कि आप oreo 8.1 में reward back जा नहीं सकते हाला कि आप MI Flash Tool से Oreo 8.1 का कौन सा भी official ROM flash करते हो तो phone boot loop में चला जाता है इस पर अभी तक कोई solution मुझे तो नहीं मिला है पर ये problem आप प्रेस कर सकते हो फिर भी आपको ये Android Pie में ये उन में करना है officially ये method नहीं है ये un-official method है फिर भी आप करना चाहते हो तो आगे की फूरी step आप follow किजे आपको OTA update मिल जाएगा Android Pie का हे गाइज मेर नामें मदन और आप देखरें मदन गाइकवाड यूट्यूब चैनल दोस्तो आभी तक आपने अपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब किजे उसके बाद इस बेल को भी प्रेस करें अपनी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए गाइज यह मेंतर ट्राइकर करके सक्सेस्पूल है बहुत सारी मी यह उनके यूद्स ने अपडेट पाया है तो यह जो भी वीडियो मुझे बेज़े है अपने भाइने भीज़े उनका Cologue नाम है अश्ड़े नाइक उनका भी टेक C Casey आशिस्टे की तो वह भी मैं उनकी बहुत सारी वीडियो बनाती है तो उनके चनल को जाकर सब्स्प्राइब ज़रूर करना तो यहाँ पर मैं जो बता रहा हूं घ्लेर्ट फुली ऑंपर फालो करना पहला स्टेफ आपको करना आपको फोन में जो भी सिमकार्स है वो निकाल देनी है सिमकार्स निकाल देनी के बाद एक बार फोन को on off किजे उसके बाद आपको जाना है यहाँ पर में बता रहा हूं यहाँ यहाँ एक लेयरफुली सुनना आपको जाना है यहाँ यहाँ पर सेटिंग्स एप्स एंड उसके बाद नीचे all system के apps आपको दिखने को मिल जाएगे और नीचे आना है और उसमें से मैं screenshot पर जो भी Google के apps दिखा रहा हूं उनका data यहाँ पर clear करना है तो यहाँ पर मैं apps के नाम बता देता आपको Google Service Framework, Google, Google Play Service, Focused Location, Location Services, Google Backup, Transport इन सारे apps के data आपको यहाँ पर clear करना है उसके बाद आपको third step करना है कौन सा भी VPN डाउनलोड करना है और उसी से मैं आपका phone keeping वाइपाई से कनेक्ट होना चाहिए उसी से मैं वाइपाई से फून कनेक्ट होना चाहिए और आपको कौन सा भी आपको जो भी वीपेन पसंद आता है उसको आपको कनेक्ट करना है और यहाँ पर वीपेन को कनेक्ट करने के बाद यहाँ पर वीपेन का जो सर्वर होता है वह आपको नेधरलेंन ञीडेंट करना नेधरलेंट जैसे आप इसलेक न नजन जैसे आप इहांपर करते हो कुस्के बाद सिस्टम में आके सिस्टम अप्धेट में आपको दो तीन चार वर ट्राइए करना उसके बाद आंड्रोइड फाय